हेलो दोस्तों मेरा नाम है तुसार पंडेत और आप लोगों का मेरे चैनल हिस्टोरिकल प्लेस में बहुत-बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स में आ गया हूं मतलब वापस और एक वीडियो के साथ वापिस अब इस वीडियो पे मैंने आप लोगों को बताया वहता पहले कु हमारा सिंगेदलान घाट और इस वीडियो पे मैं यहां के जो तीन-चार घाट जो भी हैं वहरे घाट को मैं यहां पर दिखाने वाला हूं और भाई हरे घाट पर हम अपने नाव से ही घुमेंगे खिलाल अभी मैं जिस चीज़ में बैठा हुआ हूँ वह एक नाव और इस जो आप देख पार है यह जो बिल्डिंग है इसे कहते हैं सिंगेदलान और यही हमारा सिंगेदलान और कहा जाता है सिंगेदलान के बारे में कि सेम इसी प्रकार का इसके नीचे दो-दो महला मतलब अंदर में धसा हुआ है और यहां पर एक फूपिया दर्वाजा भी था जिसे फूपिया गुफा कर सकते हैं जिस पर अभी तक का रिकॉर्ड है कि जितने बंदे अंदर गए जितने लोग अंदर गए वह बंदे वह लोग अभी तक वापस आए नहीं वहां से जोंके इसलिए उसे सिक्योर्टी परपस के लिए उस चेज को उस दर्वाजा को करने के लिए जा रहे हैं तो यहां पर हम लोगों ने अपना राइड श्टार्ट किया था तो मैं फिलाल आप लोगों को अपने बीच का वीडियो से डिखा रहा हूं है अब हमारा जो यहां तक सिन्ऺलान घाट वहां कत्म हो चुका है अब हम लोग आगे रूप कर चुके और यह हमारा ऐल सैख लाकार यानिक इसी का नवे गदारन है अब यहां पर कि आप यह लॲिघ design यह यहमारे राजमाहल घाट से मानिफ चगाट के लिए खुलती है और इस परकार कि यहां में 3-4 LCT और बहुत सारे बड़े-बड़े LCT भी यहां पर फिलाल इस LCT को अभी परसासर पर मुझाने के लिए यहां पर रेड़े के जा रहा है और यहां पर आपके से कितना बड़ा LCT यहां पर और एक लगा हुआ है और इसके जेश्ट वगल दिजिए हो आप छोटा ला देख रहे हैं यह है एक छोटा वाल ला LCT जिससे की सिर्फ लोग जाते से किसी परकार को वहिकल नहीं जाता है बाई को जाता होगा बट जो बोल सकते है ट्रक या फिर सार उस परकार को किसी भी चीजी उसमें से नहीं जाती है और सामने आप देख सकते हैं यह अब सिर्फी भी साइब को लेकर जाने के लिए यूज किया जाता है तो यहीं हमारा मानिक सब्धाट और यहां पर पी छट उजन की जाती है बहुत ही धोग धाम के साथ है तो मैं वह भी चीज आप लोग को दिखाने वाला हूं अ यहां पर बहुत अच्छे से मना जाता है और दोनों जगहां पर अपने अपने एक इस पेसलेटी यह है कि स्रीफलान घाट पर भी अपना अलग मूर्ति उठाया जाता है । यहां पर गंगा मा के पूजा की जाती है और दाला घाट से मुसरी परकार मूर्ति अपना अलग उठाया जाता है अब यहां में आपने से पानी की प्लांट और यहां से पानी उठाया जाता है और फिर वहां से पूरे सहर में सब्लाय दिया जाता है तो गंगा पानी यूज होता है हम जो पीने के लिए सरकारी नल में जो पानी आता है वो गंगा का पानी आता है यहां पर आपके सुखते कि बहुत राइदिंग भी कर रहे लॉट यहां में आप लोग थोड़ा सब देख सकते गंगा जी का की इतना बड़ा Dog Já पर मैं का जाओगा तो में पना के दिखा जाने में मतलब कितना टाइम लगता और बिच रास्ते में क्या-क्या हमें मिलता है फिलाल यहां पर आप दिख सकते हैं कि इधर भी छट पुजा के लिए बहुत सारे लोग यहां पर आए हुए पुजन करने के लिए और यहां में दो-दो LCT है एक बुलू एक वेलो इसमें भी ट्रक लाद के लेकर जाया जाता है इस LCT कैपेसिटी है लगवग 12 ट्रक की और यहां पर आपने नाओ दे सकते हैं और भाई पानी में जो सुरे का जो परकास पड़ रहा है और उसका जो प्राकिर्ण हो रहा है मतलब प्रावरतन जो हो रहा है वह मतलब कुछ अलग साही लग रहा है मतलब बहुत जवर्दस सीन लग रहा है यहां पर आप लोग यहा मुस्ट अफ दा टाइम छट पूजा पे ही मतलब मैं घूमता हूं और काफी मजाता है मुझे यहां पर घूमने में तो हम लोग फिर से वापस आ रहे हैं और मैंने कुछ गहात को तो कभर कर लिए एक उदारा गहातों कर लिया दूसरा सिंग्ल अगाट को कर लिया और अब बारी है निल कोठी हाट चलने की और उसके भीच में और एक घाट आता है तो वहाँ भी लेकि दGe समयं तो मैं दिखा दूंगा कि उधार क्या क्या रहे नहीं तो फिलहार ज हमें मालदा जाना है या वेश्ट वंगा जाना है तो यही जगह है जहां से हम लोग लॉंच पकड़के इस नदी को पाय करेंगे और सीरे वेश्ट वंगाल प्रेंटर कर जाएंगे अब यहां पर देख सकते हैं कुछ उच्छ पताधिकारी सा यहां इस लॉंच पर बैठे अब यहां पर और यह बहुत सारे पुलिस कर रहे हैं ताकि कोई डूबे न और यहां पर देख सकते कितना है सुन्दर मतलब कितना प्यारा सीन है यह तो अब बारी है आगे वाले घाट के तरफ चलने के खिलाल यह हमारा सिंग्रलान घाट का कुछ स्पोर्ट मैंने दिखाया आप लोग को वापस से तो अभी कुछ ज्यादा यहां पर सुभा हो चुकी है और आप लोग देखेते कि यहां में मतलब कितने सारे लोग हैं सभी यहां पर आगे मतलब वेट कर रहे हैं कि कब हमारा सुर्य डूबने क तो होगा और हम लोग यहां पर अराम से पूजा अर्चना कर पाएंगे और यहां पर आप लोग देखेते कि पीछे के तरफ आप लोग को और यहां पर भी पानी टंकी जहां से पहले मतलब अभी भी सप्लाई होता है पर यह पुराना वाला है और वो जो पीछे मैंने आपको दिखाया पानी टंकी जहां से पानी लिया जाता है तो वो नया वाला है और यहां पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे मच्वारे अप को और इस नाव का परियोग करते हैं जम्राजी में मचली पकड़ने के लिए और वो रात पे निकलते हैं मचली पकड़ने के लिए ऐसा कि हो रहा है डिन पर मैंने बहुत कम देखा है मचली पकड़ते हुए मचपारो को और यह हमारा तीसरा घाट यहां से सुरू होना सुरू हो चुका है यहां सामने आप देश सकते हैं कि कुछ फीड लगी से यहां पर महसूस को रही है और घाट से काफी ज़्यादा डिस्टेंस पर हमारा नौ चल रहा है वजह यह था कि छोटा सा चर निकला हुआ है अगर हम लोग ज़्यादा किनारा जाते हैं में ज़्यादक यहां तो हो सकता है कि हमारा ना जाके उस चर में फस जाए इसलिए हमें पुछ जाड़ा दूर से भूमना कोड़ा है है तो यहां में ब्यक्न गाया तिक दो खाट है पहले यहां पे और कहते आगे जहां में कि आप लोगत को कुछ दुमा टाइप कर दिख और अभी शूरी को दोपने में बहुत जादा समय है तो इसलिए हम लोग इसलिए इंज्वाइब कर रहे थे आते और भूम रहे तो आप लोगों को कैसा लग रहा है हमारा वीडियो कमेंट वोग से जरूर बताना बाके बाद अगर अच्छा लग रहा है न तो सस्क्राइब जरूर करना है घर को सुष्क्राइब जरूर जरूर परना और वीडियो को लाइक करने के लिए मत बूलना अब मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि हमारे नाव में कितने लोग बैठे वे थे और मैं किस नाव पर बैठा हुआ हूं तो यह वहे नाव है और इसमें कुछ मे मेरे मित्रगन भी बैठे हुए हैं तो सभी को यहां पे पूरा इंज्वाइब करते हुए और अब बार है हमें विदा लेने की फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बबाए और अगर अभी तक सस्क्राइब ने हुए हैं तो सब्सक्रा